नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरीके की वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपको इस वीडियो के अंदर हर कोर्स के बारे में पूरी जानकारी मिलने वाली है कि कौन सा कोर्स आपको करना चाहिए, कौन सा नहीं करना चाहिए, कौन सी कोर्स की फ़ीस कितनी रहेगी और कितने टाइम का कोर्स रहेगा, यानी पूरा डिटेल से बताऊंगा इस वीडियो में। तो ध्यान से आपको पूरी वीडियो देखनी होगी। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी लेकिन आपको पूरा अच्छी तरीके से समझ में आएगा। अगर ना आए तो कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं एक और नई वीडियो बना दूंगा, अच्छे तरीके से उसके अंदर समझा दूंगा। लेकिन अभी के लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पर mahatma gandhi kashi vidyapeeth, यहाँ पर ये जो यूनिवर्सिटी है, आपको इसके बारे में पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ, तो ध्यान से आपको देखनी पड़ेगी, वाराणसी की है। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं एमबीए। जो लोग एमबीए करना चाहते हैं एमबीए कर सकते हैं। एमबीए का यहाँ पर जो चार्ज रखा गया है, यहाँ पर थोड़ा देखिएगा, इकसठ हज़ार रुपये रखा गया है। वही सेम चार्ज आपका सेकंड ईयर में रहेगा और जो टोटल अमाउंट है यहाँ पर एक लाख बीस बाईस हज़ार रुपये रहेगा। तो यानी कि आपको यहाँ पर दो साल के अंदर एक लाख बाईस हज़ार रुपये पे करना पड़ेगा और ये दो साल का कोर्स कंप्लीट हो जाएगा एमबीए का। तो यहाँ पर लगभग कर सकते हैं। यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट कोर्स के बारे में बताने जा रहा हूँ, बीए, यानी कि बीए यानी कि एक बंदे का लगता है कि उसको बीए ही करना चाहिए तो आप बीए यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर जो इसकी फ़ीस रखी गई है वो लगभग दो हज़ार साठ रुपये रखी गई है। वही सेम चार्ज आपको थ्री ईयर तक पे करना पड़ेगा, यानी कि छः हज़ार एक सौ अस्सी रुपये में तीन साल का कोर्स हो जाएगा आपका बीए। नेक्स्ट कोर्स की बात करते हैं, जो लोग बीएससी करना चाहते हैं, अदरवाइज़ बीएससी कर सकते हैं। बीएससी की जो फीस रखी है वो यहाँ पर सात हज़ार दस रुपये रखी गई है। वही सेम चार्ज आपको थ्री ईयर तक देना पड़ेगा। और यहाँ पर जो टोटल फीस निकल के आती है यहाँ पर इक्कीस हज़ार तीस रुपये रखी गई है, यानी कि तीन साल के अंदर आपको इक्कीस हज़ार तीस रुपये पे करना पड़ेगा बीएससी का। जो लोग बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन करना चाहते हैं कर सकते हैं। इसका जो चार्ज रखा गया है सत्ताईस हज़ार तीन सौ बीस रुपये रखा गया है। वही सेम चार्ज आपको थ्री ईयर तक पे करना पड़ेगा, यानी कि थ्री ईयर तक आपको सत्ताईस हज़ार तीन सौ बीस रुपये पे करना पड़ेगा, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। और यहाँ पर जो टोटल अमाउंट निकल के आता है इक्यासी हज़ार नौ सौ साठ रुपये, यानी कि टोटल अमाउंट आपको तीन साल के अंदर इक्यासी हज़ार नौ सौ साठ रुपये पे करना पड़ेगा। तो चलिए नेक्स्ट कोर्स की बात करते हैं। यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाली दोस्तों, इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और कोई जानकारी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूलिएगा। तो यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट कोर्स की, bachelor of library and information science. इसकी जो फीस रखी गई है यहाँ पर पच्चीस हज़ार तीन सौ चालीस रुपये रखी गई है। वही सेम चार्ज आपको थ्री ईयर तक पे करना पड़ेगा, यानी कि तीन साल तक आपको पच्चीस हज़ार तीन सौ चालीस रुपये पे करना पड़ेगा। और यहाँ पर जो टोटल अमाउंट निकल के आता है छिहत्तर हज़ार बीस रुपये, यानी कि टोटली जो फीस पे करना पड़ेगा छिहत्तर हज़ार बीस रुपये पे करना पड़ेगा। जो लोग बी कॉम करना चाहते हैं यानी कि बैचलर ऑफ कॉमर्स, वो लोग यहाँ से कर सकते हैं। इसकी जो फीस रखी गई है एक दो हज़ार एक सौ दस रुपये, यानी कि दो हज़ार एक सौ दस रुपये में आपका फर्स्ट ईयर चार्ज रहेगा। वही सेम आपको थ्री ईयर तक पे करना पड़ेगा, यानी कि सेकंड एंड थर्ड में सेम चार्ज रहेगा आपका। और यहाँ पर जो टोटल फीस रहेगी छः हज़ार तीन सौ तीस रुपये, यानी कि तीन साल के अंदर आपको छः हज़ार तीन सौ तीस रुपये में बी कॉम कंप्लीट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट कोर्स की बात करते हैं, जो लोग एल एल बी करना चाहते हैं एल एल बी कर सकते हैं, यानी कि एल एल बी की यहाँ पर जो फीस रखी गई है तीन हज़ार एक सौ नब्बे रुपये रखी गई है और यहाँ पर सेम चार्ज आपका रहने वाला है सेकंड एंड थर्ड में। और यहाँ पर जो टोटल अमाउंट रखा गया है नौ हज़ार पाँच सौ सत्तर, यानी कि तीन साल के अंदर आपको नौ हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये पे करना पड़ेगा और आप एल एल बी कर सकते हैं। जो लोग म्यूज़िक वाला कोर्स करना चाहते हैं, यानी कि बैचलर ऑफ म्यूज़िक, तो बी एम कोर्स कर सकते हैं। इसका जो चार्जिंग अमाउंट रखा गया है दो हज़ार साठ रुपये रखा गया है। वही सेम चार्ज आपको थ्री ईयर तक पे करना पड़ेगा। और यहाँ पर जो टोटली अमाउंट निकल के आता है छः हज़ार एक सौ बीस रुपये, यानी कि छः हज़ार एक सौ बीस रुपये पे करना पड़ेगा आपको तीन साल के अंदर अंदर। अब यहाँ पर देखिएगा B A bachelor of arts mass communication से करना चाहते हैं, अदरवाइज़ कर सकते हैं, तो दो हज़ार साठ रुपये चार्ज रहेगा। वही सेम चार्ज आपको थ्री ईयर तक रहेगा और जो टोटल फीस रहेगी छः हज़ार एक सौ अस्सी रुपये, यानी कि तीन साल के अंदर आपको छः हज़ार एक सौ अस्सी रुपये पे करना पड़ेगा। नेक्स्ट कोर्स की बात करते हैं, जो लोग बी एफ ए यानी कि बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स करना चाहते हैं, अदरवाइज़ कर सकते हैं। इसके जो चार्जिंग रखा गया है तीन हज़ार एक सौ नब्बे रुपये रखा गया है। वही सेम चार्ज आपको थ्री ईयर तक पे करना पड़ेगा और यहाँ पर जो टोटल अमाउंट निकल के आता है नौ हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये, यानी कि आपको तीन साल के अंदर नौ हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये पे करना पड़ेगा और यहाँ पर ये कोर्स आपका तीन साल का रहेगा। नेक्स्ट कोर्स की बात करते हैं एम ए। जो लोग एम ए करना चाहते हैं, एम ए की जो फीस रखी गई है वो यहाँ पर दो हज़ार पाँच सौ बीस रुपये रखी गई है और सेकंड की भी सेम है और जो टोटल अमाउंट निकल के आता है पाँच हज़ार चालीस रुपये मात्र। तो यहाँ पर दो साल के अंदर आपको पाँच हज़ार चालीस रुपये पे करना पड़ेगा। जो लोग एम एस सी करना चाहते हैं, यहाँ पर फर्स्ट ईयर का जो चार्ज रहेगा आठ हज़ार दो सौ रुपये रहेगा, वही सेकंड का, और जो टोटल फीस रहेगी सोलह हज़ार चार सौ रुपये रहेगी यहाँ पे। नेक्स्ट कोर्स की बात करते हैं, जो लोग एम कॉम करना चाहते हैं एम कॉम कर सकते हैं। एम कॉम की जो फीस रखी गई है यहाँ पर दो हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये रखी गई है, वही सेम आपका सेकंड में, और जो टोटल यहाँ पर निकल के आती है पाँच हज़ार एक सौ चालीस रुपये फीस है। तो यहाँ पर मास्टर ऑफ म्यूज़िक करना चाहते हैं, यानी कि बैचलर ऑफ म्यूज़िक के बाद मास्टर ऑफ म्यूज़िक करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ग्यारह हज़ार सात सौ अस्सी रुपये चार्ज रहेगा, वही सेम चार्ज आपका सेकंड ईयर रहेगा और जो टोटल अमाउंट रहेगा यहाँ पर तेईस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये रहेगा और ये दो साल का कोर्स रहेगा आपका। जो लोग एम सी ए करना चाहते हैं तो एम सी ए कर सकते हैं, ये कोर्स आपका तीन साल का रहेगा। और अगर आपको इसकी फ़ीस डिटेल जानी है तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको पूरा डिटेल से बता दूंगा। जो लोग मास्टर ऑफ लॉ करना चाहते हैं, यानी कि बैचलर ऑफ लॉ के बाद मास्टर ऑफ लॉ कर सकते हैं, तो इसका जो चार्जिंग अमाउंट रखा गया है सैंतीस हज़ार सात सौ साठ रुपये रखा गया है, यानी कि फर्स्ट ईयर का जो चार्ज है आपका सैंतीस हज़ार सात सौ साठ रुपये और सेकेंड ईयर का सैंतीस हज़ार सात सौ साठ रुपये। टोटल अमाउंट निकल के आता है यहाँ पर पिचहत्तर हज़ार पाँच सौ बीस रुपये पे करना पड़ेगा।
जो लोग एम टी टी एम करना चाहते हैं तो पच्चीस हज़ार एक सौ तीस रुपये फर्स्ट ईयर और सेकेंड का भी सेम रहेगा। और जो टोटल यहाँ पर निकल के आता है पचास हज़ार सौ दो सौ साठ रुपये, यानी कि दो साल के अंदर पचास हज़ार दो सौ साठ रुपये पे करना पड़ेगा। जो लोग master of library and information science करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसका जो फर्स्ट ईयर का चार्ज रखा गया है इकतीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये रखा गया है और सेकेंड ईयर का भी सेम रहेगा। और यहाँ पर जो टोटल फीस रहेगी बासठ हज़ार सात सौ साठ रुपये होने वाली है और ये कोर्स आपका दो साल का रहेगा। जो लोग एम टी ए यानी कि मास्टर ऑफ टूरिज्म एडमिनिस्ट्रेटिव का कोर्स करना चाहते हैं कर सकते हैं। इसका जो फर्स्ट ईयर का चार्ज रहेगा बीस हज़ार एक सौ पाँच रुपये रहेगा, वही सेम आपका सेकंड ईयर रहेगा और जो टोटल फीस रहेगी चालीस हज़ार दो सौ दस रुपये रहेगी, यानी कि दो साल के अंदर आपको चालीस हज़ार दो सौ दस रुपये पे करना पड़ेगा। जो लोग मास्टर ऑफ फिजिकल एजुकेशन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसका जो चार्जिंग अमाउंट है बीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये रहेगा और सेकंड ईयर का भी सेम रहने वाला है और जो टोटल फीस रहेगी चालीस हज़ार सात सौ साठ रुपये पे करना पड़ेगा आपको। जो लोग एम एफ ए करना चाहते हैं मास्टर ऑफ फाइन आर्ट्स तो कर सकते हैं। यहाँ पर जो इसका चार्ज रखेगा तीस हज़ार रुपये रखा गया है, वही सेम चार्ज आपका सेकंड ईयर रहेगा और जो टोटल अमाउंट रहेगा यहाँ पर साठ हज़ार रहने वाला है, तो यहाँ से आप कोर्स कर सकते हैं। जो लोग मास्टर ऑफ सोशल वर्क करना चाहते हैं एम एस डब्ल्यू तो ये कोर्स कर सकते हैं। इसकी जो अमाउंट रखा गया है तीन हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये रखा गया है, वही सेम आपका सेकेंड ईयर और जो टोटल अमाउंट निकल के आता है यानी कि छः हज़ार दो सौ तीस रुपये यहाँ पर टोटली पे करना पड़ेगा। जो लोग मास्टर ऑफ एजुकेशन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसका जो चार्ज रहेगा तीन हज़ार एक सौ नब्बे रुपये रहेगा और वही सेम चार्ज आपका सेकंड ईयर रहेगा और जो टोटल अमाउंट निकल के आता है छः हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये रहने वाला है। जो लोग पीएचडी करना चाहते हैं पीएचडी कर सकते हैं। पीएचडी का जो चार्ज रहेगा पंद्रह हज़ार रुपये रहेगा यहाँ पे। वही सेम चार्ज आपका थ्री ईयर तक रहने वाला है, लेकिन यहाँ पर थ्री ईयर तीसरे साल में आपको पच्चीस हज़ार रुपये पे करना पड़ेगा, फर्स्ट और सेकंड में पंद्रह हज़ार रुपये, यानी कि जो टोटल अमाउंट निकल के आते हैं यानी कि पचपन हज़ार रुपये तीन साल के अंदर पे करना पड़ेगा। जो लोग एम पी एल करना चाहते हैं एम पी एल कर सकते हैं। इसका जो चार्जिंग अमाउंट है अठारह हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये, यानी कि एक साल का कोर्स है तो अठारह हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये पे करना पड़ेगा। जो लोग डिप्लोमा करना चाहते हैं डिप्लोमा कर सकते हैं। यहाँ पर दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये में एक साल का डिप्लोमा हो जाएगा। जो लोग पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा करना चाहते हैं तो यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये पर ईयर पे करना पड़ेगा और ये सेकेंड ईयर आपको पच्चीस हज़ार रुपये पे करना पड़ेगा और जो टोटल फीस रहेगी पचास हज़ार रुपये रहेगी। तो बाय द वे आप यहाँ से भी ये कोर्स कर सकते हैं। जो लोग पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा योगा कर सकते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ पर इक्कीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये चार्ज रहेगा और एक साल का कोर्स रहेगा। जो लोग एडवांस डिप्लोमा करना चाहते हैं तो दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये में कर सकते हैं। जो लोग सर्टिफिकेट कोर्स रशियन करना चाहते हैं तो यहाँ पर दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये में कर सकते हैं। एक साल के ही कोर्स रहने वाले हैं। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और एक बार चैनल पर जरूर जाके विजिट कीजिएगा ताकि आपको इस चैनल की वैल्यू पता चले। और दोस्तों अगर और कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट कर बॉक्स में जरूर जल्दी से जल्दी जाके कमेंट कर दीजिए ताकि इस तरीके की वीडियो आपको मिलती रहे। बाय द वे हमें भी लगे कि कोई बंदा हमसे जुड़ना चाहता है। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।